नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार्ग सनिवार के दिन छोटे छोटे प्रियोग किये जाते हैं जीवन की तमाम मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए सत्रों से मुक्ति के लिए रुका हुआ फसा हुआ धानाने के लिए करजों से मुक्ति के लिए और जीवन के जो तंत्रबादा मंत्रबादा हैं उनसे बाहर आने के लिए जीवन में कभी-कभी अपने ही सत्रों हो जाते हैं और पडोसी तो होते ही हैं अब ऐसा नहीं कि हर कोई सत्रू है, अपने भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं, पर अधिकतर लोग जलन ही रखते हैं, आपके करियर से, आपके परिशनलिटी से, आपके खुसाली से, जलन रखने वालों को टॉपिक नहीं चाहिए, बस वो जलते ही रहते हैं, कभी-कभी तो तो इतने ज़्यादा वो परिसान करते हैं कि आप हार जाते हैं अब ऐसे में क्या करें कि सब कुछ बहतर हो जाए क्या करें कि सब कुछ ठीक हो जाए आज हम काली मिर्च की बात करेंगे देखिए काली मिर्च अगर हम जोतिस की माने तो इससे बहुत सारे प्रियोग किये जात घर में सुब और अच्छे वातावरन का प्रवेस होता है भागी को बदल कर रख देता है यह काली मिर्च माननेता है अगर आपके उपर सनीदेव की साड़े साती धहिया परिसान जादा करें आपको तब सनीवार के दिन काले कपड़े में थोड़ा सा काली मिर्च और थोड़ सनीदेव के प्रकोब से मुक्ती मिलती है तो ये तो सिंपल सा परियोग है इसको आप कर सकते हैं रोजी रोजगार की समस्या भी दूर होगी और जीवन के बहुत सारी परिसानियों से बाहर निकल आएंगे कई बार क्या होता है आप दिन बदिन उलस्ते चले जाते हैं किसी किसी चीज में कभी बीमारियां परिसान कर रही कभी धनकी समस्या है कभी पारिवारिक टेंसन है बहुत तरह की जीवन में टेंसन होते हैं एक को आप ऐसे ऐसे टेंसन होते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते अब ऐसे में आप माल लेते हैं आपके बहुत साई टेंसन आप परि पाशपार ले अब इसको किसी बी ऐसी अस्थान पर खड़े हो जाए अगर चोरहा है को आए सपास तो तो वहांँ चले ãy जो पांचवा बच गया है उसको उपर आसमान की तरफ फेके और वापस आ जाए पीछे मुड़कर मत देखिएगा आकस्मिक धनलाप के योग बनेंगे जीवन के बहुत सारे परिसानियों से आप बाहर निकल आएगे आज हम सत्रू मुक्ती के लिए एक छोटा सा परियोग आपको बताएंगे बहुत सिंपल है देखिए काली मिर्च आपको लेने है साथ याद रखिए साथ काली मिर्च अगर सत्रू जादा परिसान करें अपने हों पराए हों कोई भी हों सत्रू सत्रू है एक है हजार है सब का नाम लीजेगा तो आपको साथ काली मिर्च लेना है आप चाहिए तो 11 भी ले सकते हैं कोई दिकत नहीं है अब इसको आप किसी भारी बस्तू से दबा कर उसको हलका सा कूच दे पॉडर वाला जो मार्क गाय के कच्चे दूद में मिलाकर किसी भी सनी बार या सोम बार के दिन जाकर सिबलिंग पर अरपित कर दे भगवान से प्राथना करें कि सत्रू से मुख्ती दिलाईए यकीन मानिए सत्रू सांत हो जाएंगे तीन सनी बार या तीन सोम बार लगातार कीजेगा बहुत सिंप बाचित मत कीजिएगा परियोग करने के समय, आप मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं, घर में भी कर सकते हैं, लेकिन अगर मंदिर में करें तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि वहां पर की गई प्राथना कभी भी और स्विकार नहीं होती, वो स्विकार हो ही जाती है, अब कई ब बहुत जगा दूद भी नहीं देते, दूद वाला लिट से देते हैं, क्या करेंगे तब? तब अगर आपको लगे कि नकात्मक उरजाएं बढ़ गई है, जीवन में टेंसन बढ़ गई है, परेसानिया बढ़ गई है, तब एक सिंपल सा परियोग करें, बहुत सिंपल है, कहीं कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, आप दिसा बटक गए है, या पिर आप लगता है, लक्छ हीन हो गया है, चाहकर भी आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं, तब एक सिंपल सा काम कीजेगा, आपको चाहिए होगा थोड़ा एक कागज, और वो अगर भोजपत्र हो, तो और बनाया जाता है, जिसमें लाइन डे नहीं होती, खीची भी वही वाला लीजेगा, अब इस पर काजल से या काली के सहारे सत्रू का नाम लिखिए, अब लिखले के बाद थोड़ा सा सहद उसके उपर लगा दे, जहां पर सत्रू का नाम लिखा है ना, उसके उपर, इसके ब के लिए आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर कर देगा, जब आपने सहद लगाया ना, तो इसका मतलब है उसी समय सब खत्म, आपके बारे में कुछ वह गलस सोच भी नहीं पाएगा, एकदम से सांथ, बहुत सिंपल है, लेकिन प्रयोग अदभूत है, तो सत्रू से मुक कोड़ सकते हैं न पकड़ के रख सकते हैं, आप फस चुके हैं, अब यहां पर जब ज्यादा परिसानी हो जाए तब एक सिंपल सा काम करें, आपको चाहिए होगा पांच काली मिर्च के दाने और गाय का घी, अब घी में थोरा सा घी पिगला ले, इसमें पांच काली मिर्च के दाने लेने, साबूत लेना है, किसी डबे में बरतन में लेकर जाएं, सिब जी के मंदिर, घर में भी कर सकते हैं, बाद में इसको उठाकर कई मिर्च में दबा दीजेगा, अब सिबलिंग पर इस घी में जो मिक्स किया है अपने काली मिर्च, उसको अरपित कर दे भगवान से प्रार्थना करें, जो प्यक्ति सिब जी के सरन में आ जाता है, भगवान संकर के सरन में आ जाता है, फिर जीवन में और कुछ आपको कहने की किसी से आवा सकता नहीं है, सिब जी से कहिए, लोगों से आपने बहुत कुछ कहा होगा, कोई हिल्प नहीं करेगा, जब सिप के सरन में आएंगे तो फिर देखिएगा कैसे समझ से आएं समाप्त हो जब आप काली मिर्च और घी सिवलिंग पर अरपित करेगा तो अपनी कामना कहिएगा बोल बोल कर मन में नहीं मन की बहुत सारी बाते होती है अच्छी बुरी डर भै लेकिन हर बात पूरी होन कि कोई तांतरी क्रिया आपके उपर करवा दिया है टोना तोटका आपको किसी की नजर लग गई है बरकत नहीं है नौकरी बैपर में भी तौरकी नहीं है प्रियोग क्लेम जीवन की हर मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा देखिए एक घर में एक नियम बना लें जब भी आप दिया बाती करते हैं साम के वक्त याद रखिए साम के वक्त तब डीपक में एक काली मिर्च का दाना डाल कर और फिर जलाएं फिर देखिए कैसे आपकी जीवन की बच्छों का बीवास समंधी बाते करने जा रहें जमीन जायदा समंधी बाते करने जा रहें आप सोचते हैं कि उसमें सफलता मिले तब क्या करेंगे लिए सबसे पहली बात मुसीवत आने का एक प्रमुक कारण है आपके घर डंगे च्छत पर कबूत्र कि आने से इसलिए तो उसके ऊपर जूते से चपल से तोड़े और उसको थोड़ा सा आगे की और ठेल दें खिसका दें और फिर आगे निकल जाए पीछे मुरू कर मत देखिएगा आप जो भी कारे के लिए निकले हैं उसमें सफलता मिलेगी क्योंकि जैसे ही आपने काली मिर्च को अपने पैरों से जूतों से आपने तोड़ दिया वैसे ही जो भी बुरे चाल हैं जो गरहों के जो बुरी परिसानी हैं जो पीड़ाए हैं वो समाप्त हो जाएगी एक खास बात हम आगे बढ़ें उसके पहले देखे कई बार क्या होता है आपके बच्चे हैं टीनेज के हैं बाहर जाते हैं इधादर घूमते हैं कभी उनको अंदर से अच्छा फेलिंग नहीं आता कहते हैं मनुदास सा लग रहा है तब दो दाने काले मिर्च उनको दे दे बोलें कि दान्स से चवाएं और उसके बाद थूख दें अगर किसी भी तरह का कोई नजर दोस होगा किसी तरह का तंतर बाधा होगा तो वो निकल जाएगा लेकिन उसके पहले एक और बाद देखे सनीवार के दिन सिर्फ सनीदेव की पूजा करने से आपको पुरा फल नह तो आज हम बात कर रहे हैं काली मिर्श की अगर जीवन में ज्यादा कस्ट हो जाए सनीदेव की बुरी दिष्टी हो परिसानी बढ़ गई हो तब एक चोटा सा प्रियोग करना है आपको आप अपने घर में जो घर का सबसे अंधेरा कोना है उस कोने में साम के वक्त एक सरसो के तेल का दिया जलाएं और उसमें दो दाने काली मिर्श के डाल दें बाती के पास ही रखिएगा ताकि वो संबब हो तो दाने भी जल जाए आपके घर का निगटिविटी समाप्त हो जाएगा